Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. Let's start today topic. So basically आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि आप जानते हैं MCQ multiple choice question के जो पोर्शन चल रहे हैं, दो Multiple choice question के वीडियो जो है ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, जिसमें कि हमने ओवरऑल सिलेबस का डिस्कशन किया। आज जो तीसरा पार्ट है इसमें बेसिकली मैंने जितने भी आपका एनालिटिकल पोर्शन है, है ना, एनालिसिस रिलेटेड जितना भी पोर्शन है, चाहे आपकी एचपीएलसी हो, यूवी हो, मास स्पेक्ट्रोस्कोपी हो, फ्लोरोसेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी हो, उनसे रिलेटेड जो है दस क्वेश्चन जो है वो बनाए हैं। होपफुली आपके exam examination point of view से ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जी हाँ, uh, एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा। लास्ट जो प्रीवियस वीडियो था उसमें जो गोल्डन क्वेश्चन था उस काफ़ी जनों के आंसर जो है वो करेक्ट थे। देखिए, ये क्वेश्चन देने का मेरा रीज़न यही है कि ताकि आप लोग, अगर आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रहा है तो उसको सर्च करेंगे, और सर्च करेंगे जब आपको इसका आंसर जो पता चलेगा तो उसके रिलेटेड जो है क्वेश्चन आपको डेफिनेटली मिलेंगे। देखिए मेरे कहने, ये जो क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं इसमें माइट बी पॉसिबल आपको आ, ये क्वेश्चन एज it is तो नहीं मिल पाएंगे, बट इसके रिलेटेड जो है आपको क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, क्योंकि सारे जो क्वेश्चन मैं बना रहा हूँ ये क्वेश्चन मैं मेरे दिमाग में वही चीज़ लेके बना रहा हूँ जो आपके Assistant Dairy Chemist में आ चुके हैं। जैसे कि आपने देखा होगा, जैसे कि यहाँ पे भी आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, मैं आप बता दूंगा आपको, same to same Assistant Dairy Chemist में उस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है, तो उसी को मॉडिफाई करके, मतलब ये पूछ लिया है तो और क्या पूछ सकते हैं, इसको मॉडिफाई करके मैं ये सारे जो क्वेश्चन जो है वो मैंने बनाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number first, the mobile phase use in gas chromatography, gas inert in gas. The mobile phase use in GC, gas chromatography is inert gas. मतलब कि सर जो जीसी का मतलब क्या है, गैस क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो गैस क्रोमेटोग्राफी में जो मोबाइल फेज हम यूज करते हैं, पहले तो सीधी सी बात है सर, बेसिक आपको पता ही होगा कि सर गैस क्रोमेटोग्राफी और एचपीएलसी में सबसे बड़ा डिफरेंस देखिए, ये जो मैं साथ में एक्सप्लेनेशन आपको दे रहा हूं ये सुनिएगा जरूर, क्योंकि अगर विथ एक्सप्लेनेशन अगर आप किसी क्वेश्चन को पढ़ोगे तो मेरा ये, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं उस क्वेश्चन को आप कभी भूलोगे नहीं, ठीक है ना। सीधा डायरेक्टली आप आंसर देख लोगे फिर आगे बढ़ जाओगे, उससे कोई मतलब नहीं है। विथ एक्सप्लेनेशन जो है आपको उस क्वेश्चन को देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा सर, देखिए एचपीएलसी जो है इसमें जो है मोबाइल फेज जो हमारा कैसा होता है, लिक्विड होता है, और जीसी जो है गैस क्रोमेटोग्राफी, यही दोनों में फर्क है एचपीएलसी और जीसी में। एचपीएलसी में मोबाइल फेज लिक्विड होता है, स्टेशनरी फेज सॉलिड होता है।
और गैस क्रोमेटोग्राफी में सब मोबाइल फेज जो है वो गैस होता है, तभी तो इसका नाम गैस क्रोमेटोग्राफी। और स्टेशनरी फेज जो है वो लिक्विड और सॉलिड दोनों हो सकते हैं, वो अलग-अलग जो, आ, डिटेल में आपने पढ़ा होगा गैस क्रोमेटोग्राफी, उसमें आपको पता है। तो मेन डिफरेंस क्या है इसमें, जो एचपीएलसी में मोबाइल फेज जो है सर लिक्विड होता है और गैस क्रोमेटोग्राफी में मोबाइल फेज जो है सर वो गैसियस फॉर्म में होता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन-कौन सी गैस जो है, अब देखिए यहाँ से इस क्वेश्चन से कम से कम आपके पाँच क्वेश्चन बन सकते हैं अगर कोई स्टूडेंट एक्चुअली उसको समझना चाहे। वो कैसे कि देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि सबसे पहला क्वेश्चन बन गया कि मोबाइल फेज जो गैस क्रोमेटोग्राफी हम यूज करते हैं कौन-कौन सी गैस यूज करते हैं, तो सर नाइट्रोजन, हीलियम, हाइड्रोजन, जी हाँ ये तीनों गैस जो है वो हम as a mobile phase gas chromatography में यूज करते हैं। The answer is D all. अब यहां से एक और क्वेश्चन ये बन सकता है कि मोस्टली जो हम गैस यूज करते हैं गैस क्रोमेटोग्राफी में वो कौन सी है, वो है आपकी हीलियम गैस। क्यों सर? क्योंकि नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन तो क्या है बहुत डेंजरस गैस है, इसको हम, अ, डेली लाइफ में जैसे कि डेली हम प्रैक्टिकल करते हैं इसको हम यूज नहीं कर सकते। और नाइट्रोजन जो है इसकी अवेलेबिलिटी तो बहुत है बट इसका इंटरेक्शन जो है वो, अ, किसी सब्सटेंस के साथ ज़्यादा रहता है, इसलिए हमारे पास जो सूटेबल जो गैस है वो हीलियम जो है वो रहती है, मतलब ज़्यादातर हम हीलियम जो है वो यूज करते हैं। ठीक है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मोबाइल फेज जो हम गैस क्रोमेटोग्राफी में यूज करते हैं जो कि गैसियस फॉर्म में होता है, तो कौन-कौन सी गैस को एज ए मोबाइल फेज हम गैस क्रोमेटोग्राफी में यूज करते हैं। पहली नाइट्रोजन, हीलियम और हाइड्रोजन, याद रखना अच्छे से, सारी जो तीनों गैस है यही तीनों गैस हम यूज करते हैं, इसके अलावा कोई गैस यूज नहीं करते। Question number two, the most intense peak in mass spectroscopy. Very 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 important question, लिख के ले लीजिए। मतलब अगर मास स्पेक्ट्रोस्कोपी में से क्वेश्चन बनेगा तो ये क्वेश्चन तो बनना ही बनना है। द मोस्ट इंटेंस पीक मतलब कि सर जो मास स्पेक्ट्रोस्कोपी में स्पेक्ट्रा बनता है उस स्पेक्ट्रम में सबसे जो लंबा स्पेक्ट्रा होता है, सबसे इंटेंस स्पेक्ट्रा होता है, उसको हम क्या बोलते हैं। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन ऐसे, अ, कंफ्यूजन वाला है कि इंटेंस पीक है तो स्टूडेंट सोचता है सर हाईएस्ट पीक ही इसका आंसर होगा, जबकि इसका आंसर क्या है, बी, बेस पीक। ठीक है ना, तो मोस्ट इंटेंस पीक उसको हम बेस पीक के नाम से जानते हैं। तो option B is right, mass spectroscopy में अच्छे से याद रखना मास स्पेक्ट्रोमेट्री में। एक इंफॉर्मेशन में आपको एक और, अ, पॉइंट यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूंगा। देखिए ये क्या है, मास स्पेक्ट्रोमेट्री। अब जो स्टूडेंट वाकई में रियली इंटरेस्ट से पढ़ रहा है उसको एक क्वेश्चन आया यहाँ से आया होगा कि सर ये मास स्पेक्ट्रोमेट्री क्यों लिखा आपने, स्पेक्ट्रोस्कोपी क्यों नहीं लिखा।
तो यही सारी स्पेक्ट्रोस्कोपी में हम पढ़ चुके हैं। जब मैं स्पेक्ट्रोस्कोपी लिखता हूं इसका मतलब मैं किसी मॉलिक्यूल को लाइट से डील करवाता हूं, जबकि सर मास स्पेक्ट्रोमेट्री में मैं कोई भी लाइट जो है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो है वो यूज नहीं करता। That's why I call mass spectrometry. ठीक है, तो इतना बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर होगा तभी आपका एग्जामिनेशन जो है वो क्लियर होगा। चलिए, तो इसका आंसर क्या हो गया? Base peak, B, option B is right. Next, type of detector use in gas chromatography. देखिए ये क्वेश्चन, uh, शायद मैंने रिपीट कर दिया है, बट इंपॉर्टेंट इतना है कि आपको याद रखना है। देखिए किसी भी एग्जाम में आप देख लीजिए, चाहे कौन सा भी एमएससी का भी एग्जाम देख लोगे, type of detector in gas chromatography, detect जो मतलब गैस क्रोमेटोग्राफी के जो डिटेक्टर है वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप इनको याद ही कर लेना। F I D, E C D, T C D, ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑल। सारे के सारे जो है डिटेक्टर गैस क्रोमेटोग्राफी में यूज हम करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका अगर फुल फॉर्म आपको बताऊंगा तो क्या होगा? एफ आई डी का मतलब क्या है सर? एफ आई डी का मतलब क्या है? Floor, flame ionization detector. E C D का मतलब इलेक्ट्रॉन कैप्चर डिटेक्टर, टीसीडी बोले तो थर्मल, थर्मल कंडक्टिविटी डिटेक्टर, और ऑल इसका आंसर हो जाएगा। अब आपका Assistant Dairy Chemist में क्वेश्चन यहां से कैसे बना था कि which is not use in detector in gas chromatography, और यहाँ पे आपको आर आई इंडेक्स या यूवी इंडेक्स जो है वो यूज, वो लिख दिया था। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कौन कौन से डिटेक्टर जो सारे यूज कर सकते हैं, इसी को मॉडिफाई करके वो क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए ये मैंने यहाँ पे ऐड किया। Next question number four, four is the hypernated technique of HPLC and mass spectrometry. देखिए ये क्वेश्चन, uh, मैंने खुद ने बनाया है क्योंकि एज पर एग्जामिनेशन और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री या किसी भी इंडस्ट्री में आप जाओगे तो आज के समय जो, जो टेक्नोलॉजी हम यूज कर रहे हैं वो एचपीएलसी और मास स्पेक्ट्रोस्कोपी का जो कॉम्बिनेशन फॉर्म है, कॉम्बो फॉर्म है, उसको हम यूज कर रहे हैं। तो उसको हम क्या बोलते हैं? GCMS, LCMS, MSMS या और। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा option B is right, LCMS, liquid chromatography और मास क्रोमेटोग्राफी। एचपीएलसी को हम क्या बोलते हैं? लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। तो एलसीएमएस जो है वो मास स्पेक्ट्रोस्कोपी और, अ, मास स्पेक्ट्रोमेट्री और एचपीएलसी का जो है वो कॉम्बो फॉर्म है। ठीक है, तो जिसको हम क्या बोलते हैं? Hypernated technique. A hypernated technique is combination और coupling of two different analytical technique with the help of proper interface. Question number five, sample cell are made up which material in UV spectroscopy. अब ये क्वेश्चन जो है अगर आपने सही से पढ़ा है, सारे लेक्चर सब सुने हैं, तो मेरे हिसाब से जो स्टूडेंट ने सुने हैं वो ऑप्शन बी राइट करके आगे बढ़ चुका है। सर आपने बहुत बार बताया यूवी में जो सैंपल सेल यूज करते हैं हम क्वार्ट्स की बनी हुई होती है, ग्लास की नहीं होती। क्वार्ट्स की क्यों होती है? इसका खुद का कोई एब्जॉर्बेंस जो है वो नहीं होता है।
So answer B is right. Next question number 6, in which state matter mass spectroscopy is being to perform. Mass spectroscopy में जब हम सैंपल को इंटरफेस करते हैं तो वो सैंपल क्या होता है, जैसे कि आपको याद आ रहा होगा हमने मास स्पेक्ट्रोस्कोपी में बहुत ही अच्छे से पढ़ा था कि सर सैंपल जो है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, बट उस लिक्विड फॉर्म में हम क्या करते हैं, इसको, इसको हीट एनर्जी, एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और एनर्जी से इसके क्या है, गैसियस फॉर्म में इसको कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद उसका आयनाइजेशन होता है। तो so option C is right, इसका आंसर जो है ऑप्शन सी है। एक्सप्लेनेशन क्या है इसकी देखिए, in mass spectrometry analysis compound is firstly done produce the gas phase, पहले वो गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होता है, फिर वो आयनाइज फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, चलिए तो, uh, yes this is important, which is group increase in fluorescence intensity. ये आपके फ्लोरोसेंस फ्लोरीमेट्री से क्वेश्चन आया है। Which is group is intense the fluorescence, मतलब ऐसा कौन सा ग्रुप है जिसको ऐड कर लेने से किसी भी मॉलिक्यूल की फ्लोरोसेंस एक्टिविटी, मतलब वो चमकना बहुत थोड़ा चमक रहा है और भी ज्यादा चमकना शुरू हो जाएगा, ऐसा क्या करें, कौन सा ग्रुप जोड़े, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए ऑक्सीजन, है ना। ऑक्सीजन को जैसे ही हम ऐड करेंगे तो किसी भी ग्रुप की कंपाउंड की जो फ्लोरोसेंस इंटेंसिटी है वो इंक्रीज हो सकती है, माइट बी पॉसिबल ये क्वेश्चन आपके आ सकता है। Next question number 8, which of the following factor increase the fluorescence intensity. देखिए फ्लोरोसेंस से दो क्वेश्चन बन सकते हैं आपके, एक तो है कि कौन सा ग्रुप जोड़ने से फ्लोरोसेंस इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, तो ऑक्सीजन को हम सॉल्यूशन में जोड़ेंगे तो उसकी इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, और कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसको हम इंक्रीज करने से फ्लोरोसेंस की इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, तो आपका इसका आंसर हो जाएगा इंक्रीज इन विस्कोसिटी, है ना। उसका गाढ़ापन अगर अपन बढ़ा देंगे तो उसकी फ्लोरोसेंस, अ, इंटेंसिटी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन बन सकता है आपका, याद रखना फ्लोरोसेंस और फॉस्फोरेसेंस ये दोनों टर्म जो है वो याद करके जाना आप अच्छे से। Question number 9, R F in chromatography. R F value जो है वो क्रोमेटोग्राफी में क्या होती है? यस, इसका आंसर हो जाएगा आपके रिटेंशन फैक्टर, है ना। आर एफ वैल्यू क्या होती है? रिटेंशन फैक्टर। आपको याद होगा कि क्रोमेटोग्राफी में जब हम टीएलसी परफॉर्म करते हैं तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में जो, अ, गैप रखते हैं हम, R F factor equal to travel by the solute and divided by travel by the solvent, ठीक है। अगर और भी डिटेल में आपको जानना है तो क्रोमेटोग्राफी का एक वीडियो जो मैंने बनाया था उसमें आप जाके चेक कर सकते हैं। Next question number 10, what are the Stokes line in Raman spectroscopy. तो पिछले Assistant Dairy Chemist में आपके यही, अ, क्वेश्चन आया था, स्टोक्स लाइन और एंटी स्टोक्स लाइन जो है वो क्या होती है। तो यहाँ पे मैंने स्टोक्स लाइन पूछ लिया, तो Stokes line are the shorter, the answer हो जाएगा इसका, sorry D, the Stokes line are the longer wavelength. ठीक है, नेक्स्ट रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ चुके हैं हम अच्छे से, आप वीडियो देखना, वीडियो देखने के बाद आप इस आंसर को जरूर अटेंड करेंगे। लास्ट आपके golden question, gel permeable chromatography is also known as. देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यही इसी टाइप को, इसी क्वेश्चन को घुमा के आपके Assistant Dairy Chemist में पूछा गया था। ठीक है, वहां पे ये पूछा गया था कि चलिए इस क्वेश्चन का आंसर तो आपको ही देना है, तो आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिख के सर्च करके जाना। देखिए गोल्डन क्वेश्चन देने का मतलब ये है कि आप इसको सर्च करो, क्योंकि इसके रिलेटेड मुझे लगता है क्वेश्चन जो है वो बन सकता है, इसलिए ये मेरा इंटेंशन है। तो होपफुली आप लोग इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में दोगे, अच्छे से सही आंसर दोगे। चलिए, तो इस, अ, एमसीक्यू पार्ट में मैंने मोस्ट ऑफ एनालिसिस रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे वो कंप्लीट किए। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। ओके, तो, अ, thank you so much for.